हेलो दोस्तों, aluminium point चैनल में आपका स्वागत है। आपने पहले एक वीडियो देखी होगी कि जिसमें हम एक अलमीरा बना रहे हैं, अलमारी बना रहे हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। तो उसके बाद हम ये part 2 लेकर आए हैं। जो इसका नाप है, अंदर का जो विंडो बनानी है हमने, वो नाप हम ले रहे हैं। उसके बाद इसकी जो विंडो है वो हम तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमको इस तरह के सेक्शन चाहिए, इसको बोलते हैं विंडो सेक्शन। इसमें आपको एक लेना पड़ेगा सिंगल और एक बॉटम। विंडो सेक्शन की एक लेंथ सिंगल, एक बॉटम। यह इसका साइज है जो हमने अभी नापा था। तो उसके बाद हम शुरू करते हैं। जो हमारी ये सेक्शन थी बॉटम वाली, तो हमने जब गुनिया लगाकर देखा तो बहुत आधे एम एम के करीब थोड़ा सा ये आउट था। तो हमें इसे बराबर करने के लिए, प्लेन करने के लिए एक बार हम कटर मशीन इसके ऊपर से चलाएंगे ताकि ये प्लेन हो जाए और जो हमारा गुनिया है वो बिल्कुल सही हो जाए। क्योंकि aluminium के काम में जितना आपका गुनिया है ये सही रहेगा, उतना ही आपका काम बहुत ही अच्छी तरह से होगा। तो आपने अभी देखा कि जो हमारा ऊंचाई थी वो 51 इकवंजा इंच थी। तो उसके बाद हमने क्या करना है कि इसे जितनी हमारी जो लंबाई थी उससे डेढ़ सूत कम कर देना है। उससे डेढ़ सूत हमने इसे कम रखना है जितनी आपकी ऊंचाई थी। हमारी ऊंचाई थी 51 इंच, तो हमने उससे डेढ़ सूत कम काटा है ये, क्योंकि लकड़ी की बात और होती है, aluminium और है, क्योंकि इस पर कोई बाद में प्लेनर वगैरह नहीं लगता, तो वो तो प्लेनर से सेट आ जाएगी लकड़ी, पर ये नहीं आएगी। तो ये मैं जो लगा रहा हूँ इसके ऊपर जो ब्लेड चलते चलते कुछ खुश्क सा हो गया था, तो हम यहाँ पर मोबाइल यूज करते हैं, मोबाइल लगाते हैं ताकि जो हमारा खुश्क हो गया था ब्लेड वो थोड़ा सा लुब्रिकेट हो जाए और जो इसकी कटाई है वो साफ़ हो।
जो aluminium की कटाई है वो साफ़ हो। तो नहीं तो आपकी जो कटाई है वो साफ़ नहीं होगी अगर आपका ब्लेड खुश्क हुआ तो। तो उससे आगे क्या है कि हमारी जो लंबाई तो हमने काट ली, अब आती है विड्थ, चौड़ाई। चौड़ाई में हमारे पास है दो विंडो। तो दो विंडो में हमने क्या करना है कि डेढ़ सूत कम करना है, डेढ़ सूत हमने कम रखना है। तो हमने ये साइज निकाला है, जितना भी साइज था इकतीस इंच अढ़ाई सूत था, उसमें से हमने दो विंडो निकाल कर यह हमारा साइज है पंद्रह इंच और साढ़े चार सूत, और उसमें से डेढ़ सूत फिर कम करना है। और जितना आपने दोनों लेंथों जो आपने बनाई है दोनों लेंथ उसे बराबर रखकर, एक विंडो का है ये, बराबर रखकर जितना आपका साइज हो चौड़ा, आपकी जितनी पंद्रह इंच थी जो भी आपकी चौड़ाई विंडो की, तो उसमें से दोनों लेंथ बराबर रखकर आपने कम कर लेनी है। वो मैं एक वीडियो अलग से बनाऊंगा, इस वीडियो में आपको ज़्यादा पता नहीं चलेगा, वो मैं एक वीडियो और बना दूंगा क्योंकि इस तरह से समझाने से वो पता नहीं चलता। तो हमने जितना साइज था हम निकला वो हमने अभी काट, यहाँ से काट देना है इस तरह से। तो हमारा जो साइज था वो दस इंच साढ़े चार सूत आया था। तो हमें ये चार पीस चाहिए क्योंकि दो विंडो है हमारी, तो इसके लिए चार पीस चाहिए। और उससे आगे हम इसमें सरिया लगाते हैं, लोहे की रॉड दो सूत की सरिया, ये हम वेल्डिंग कर देते हैं इसमें ताकि इसकी जो मजबूती है वो काफ़ी रहे। तो इसके लिए अढ़ाई सूत के बोल्ट चाहिए हमें, नट बोल्ट, और ये दो इंच लंबे हैं। और बाकी जिस तरह मैंने अभी रखा आपके सामने कि एक एक इंच ज़्यादा रखना है, तो जो बीच में साइज आया वो साइज हमने उसका काट देना है सरिये का। तो हमारा जो दस इंच था जो पीस, उसमें से एक एक इंच कम रख कर तो तकरीबन साढ़े आठ इंच के करीब हमारा जो साइज निकला है, तो उसके हमने चार ये पीस बना लेने हैं सरिये के, और दोनों साइड में हम नट बोल्ट वेल्डिंग कर देंगे।
आपने देखा होगा कि aluminium के डोर काफ़ी लूज हो जाते हैं। अगर आप इसमें सरिया लगाओगे तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि ये डबल मजबूती हो जाएगी। और उसके बाद आती है फिटिंग एंगल। फिटिंग एंगल के लिए हमें एक जितना हमारा साइज हो उस साइज के हिसाब से हमने यहाँ पर एक कट लगाकर एक फर्मा सा बना लेना है, ताकि उसी साइज के जो कटिंग फिटिंग एंगल है उतने उतने पीस ही हमारे हों, ज़्यादा बड़े छोटे ना हो। तो एक ये देसी सा फर्मा होता है, बना लेते हैं हम, ये देखें इस तरह से। और जहाँ पर हमने ये लगानी है इस तरह से, तो हमें ये चाहिए तकरीबन दो आठ पीस चाहिए हमें ये। तो हम इसे करते हैं। वैसे जो आपने दरवाजे लूज होने का कारण वो है कि वो लोग क्या करते हैं, काफ़ी लोग सिर्फ aluminium की फिटिंग एंगल ही देते हैं जोड़ लगाने के लिए। तो कुछ टाइम बाद अगर तो बिल्कुल सही बना है दरवाज़ा तो ठीक है, नहीं सही बना तो बहुत जल्दी ही आपका दरवाज़ा लूज हो जाता है। उसका कारण यही है कि फिटिंग एंगल अकेली है। अगर साथ में सरिया लगाया जाए तो आपका दरवाज़ा जो है, जैसे लकड़ी का दरवाजे की लाइफ काफ़ी है, aluminium के दरवाजे की भी लाइफ बहुत हो जाती है। तो इस तरह से हम ये वेल्डिंग करते हैं सरिये को, जो हमारा न, कावला है, नट बोल्ट है, उससे हमने चाहे कोई विंडो बनानी हो चाहे बड़ा दरवाज़ा, हम सभी में इसी तरह से ही सरिया डालते हैं। कोई ज़्यादा महंगा नहीं पड़ता, पर उससे क्या होगा कि आपका काम अच्छा भी लगेगा और आपको भी मन को तसल्ली होगी, आपके आप, आपको अपने मन में तसल्ली रहेगी कि हाँ भाई काम किया है, अच्छा किया है, तो आपको कोई शिकायत नहीं मिलेगी जहाँ पर आपने लगाया है। तो उसके बाद जो फिटिंग एंगल है उसमें हमने दो ड्रिल कर लिए हैं, जिसमें से आठ नंबर के पेच है वो निकल जाएं इस तरह से। और यह हमारे पास चार पीस है, दो पीस सिंगल, दो पीस बॉटम, जिसमें कि हमने दो विंडो तैयार करनी है। तो इसके लिए हमें अब इस पर फिटिंग एंगल देनी है, फिक्स करनी है फिटिंग एंगल। तो इस तरह से आपने रख लेना है। पहले जो पीस आपके पास हो सिंगल हो तो सिंगल का, अगर बॉटम हो तो बॉटम का। तो लगाकर इस तरह निशान लगा लो आप।
उसके बाद गुनिये से हम सीधा निशान लगाएंगे, क्योंकि अगर आपकी यह वाली फिटिंग एंगल गलत लग गई, थोड़ी सी भी टेढ़ी लग गई, तो आपका जो डोर है या विंडो है वो सही नहीं बनेगा। सही बनेगा पर जहाँ पर आउट सा लगेगा, आपको भी लगेगा कि हाँ भाई मेरे काम में थोड़ा सा फॉल्ट है। तो एक पेच लगाकर, एक स्क्रू लगाकर, आप गुनिया लगाकर देखो कि बिल्कुल सही हो आपका ये काम। उसके बाद हम इसमें आठ एम एम का एक ड्रिल करेंगे, जिसमें से जो हमारा नट बोल्ट है वो आसानी से इसमें से गुजर जाए, क्योंकि इसमें बाद में इसमें बाद में हमने जो कावला वेल्डिंग किया है, जो हमने सरिये से वेल्डिंग किया है नट बोल्ट, वो जहाँ से इसी ड्रिल से हमने दूसरी साइड में निकालना है। इस तरह से ये हमारे वेल्डिंग किए हुए सरिये हैं और ये देखिए इस तरह से हमारी ये चारों जो लेंथ थी ये कंप्लीट हो चुकी है। तो इसे अब फिक्स करने की बारी है। और जो इसकी वीडियो होगी वो अगली वीडियो नेक्स्ट पार्ट में आपको इसकी जो फिटिंग और जहाँ पर हम कंप्लीट इसे बनाकर कब्जा, चटकनी या हैंग या टावर बोल्ट जो भी आप बोलते हो पूरा लगाकर लॉक समेत आपको दिखाएंगे कि किस तरह से हम वहाँ पर फिटिंग देते हैं इसकी। ओके।